नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों Bihar S I P T का Practice Set देखा जाए तो ये सेट नंबर आपका चौबीस है। इसके पहले का तेईस Practice Set आपका अपलोड कर दिया गया है, सभी का प्लेलिस्ट बना दिया गया है। अगर आप सभी लोगों ने नहीं देखा है तो उसको रिवीजन कर लीजिएगा। ये आपका रुक्मिणी प्रकाशन वॉल्यूम थ्री का सेट है। तो चलिए सेट को शुरू कर लेते हैं। अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो पीडीएफ का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप पीडीएफ को एक ही पीडीएफ में तीस Practice Set जो आपका दिया गया है डिटेल के साथ आप उसको डाउनलोड कर पाएंगे। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कि ओ एच ई निगरानी ऐप किसके द्वारा जारी किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, रेलवे के लिए। यहाँ पे ये निगरानी के लिए देखा जाए तो आपका बी उत्तर हो जाएगा। इस ऐप के द्वारा तकनीकी खामियों के कारण ट्रेन की देरी और लंबे इंतजार को कम करने में मदद मिलेगी। तो इस प्रश्न का उत्तर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के संकल्प पर्व में किस पेड़ को लगाने की प्राथमिकता नहीं है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, आम। आम आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। देखिए संकल्प पर्व में पांच प्रकार के पेड़ लगाए जाने की प्राथमिकता निर्धारित की गई है, जिसमें आम शामिल नहीं है। जैसे आप देख लीजिए बरगद, आंवला, पीपल, अशोक, बेल, ये सब आपका पांच प्रकार के पेड़ हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व वन रिपोर्ट के आधार पर भारत का वन क्षेत्र के स्थान कितना है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी तीसरा हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र के फूड एवं एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा तैयार किया गया यह report global forest report assess, assessment के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि global real estate transparency index दो हज़ार बीस में भारत का स्थान क्या है? तो भारत का स्थान देखा जाए तो चौंतीसवां नंबर का है। आंसर आपका बी हो जाएगा। यह सूचकांक जॉन्स लैंग लॉसेल द्वारा अपना द्विवार्षिक रिपोर्ट में जारी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, विदेशों से भारतीय नागरिक को स्वदेश लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा समुद्र सेतु। क्या हो जाएगा? समुद्र सेतु आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। देखिए मई दो हज़ार बीस में भारतीय नौसेना द्वारा विदेशों से भारतीय नागरिकों को स्वदेश लाने के लिए ऑपरेशन समुद्र सेतु को लॉन्च किया गया है। इस ऑपरेशन के द्वारा पचपन दिनों में तीन हज़ार नौ सौ बाईस भारतीय नागरिकों को नौसेना ने समुद्री मार्ग से स्वदेश वापस लाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वधावन बंदरगाह का निर्माण किस राज्य में किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है आपका महाराष्ट्र राज्य में। आंसर आपका डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, डैमर भाषा बांध किस नदी पर बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है आपका सिंधु नदी पर। सातवें का आंसर आपका डी हो जाएगा। यह बांध गिलगित बल्टिस्तान के डायमर जिला में बनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से देश ने इस्तांबुल समझौते से अलग होने का निर्णय लिया है? तो उसका नाम है आपका ऑप्शन सी, पोलैंड। पोलैंड आपका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Gandhi King Exchange Initiative Act का निर्माण हाल ही में कौन से देश में किया गया है? तो ये आपका किया गया है यू एस ए में। आंसर आपका बी हो जाएगा, नोट करिएगा अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत ने नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत किस देश को दस रेल लोकोमोटिव डीजल इंजन सौंपा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी बांग्लादेश। देखिए भारत ने हाल ही में पहली बार यानी पहली कंटेनर ट्रेन को भी बांग्लादेश भेजा था, जिसमें फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स उत्पादों को ले जा यानी ले जाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नमूना पंजीकरण प्रणाली रिपोर्ट के आधार पर दो हज़ार अठारह में राष्ट्रीय जन्म दर क्या रहा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option B sorry option D हो जाएगा, बीस हो जाएगा। याद रखिएगा सभी लोग, भारत के महापंजीकरण द्वारा नमूना पंजीकरण प्रणाली बुलेटिन जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्नल लेसेंट की रिपोर्ट के आधार पर आधार पर कब भारत की जनसंख्या में कमी आने लगेगी? तो कब आने लगेगी? तो दो हज़ार सैंतालीस में, मतलब अभी बहुत ज़्यादा समय है। अभी तो मान के चलिए दो हज़ार इक्कीस चल रहा है, तो देखा जाए तो बहुत ज़्यादा समय बचा है। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला ट्रांसशिपमेंट पोर्ट कहाँ पर बन रहा है? तो ये कहाँ पर बना जा रहा है? तो ये आपका केरल में बनाया जा रहा है। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। ट्रांसशिपमेंट पोर्ट या फिर टर्मिनल वो होता है जो कंटेनरों को संभालता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैश्विक व्यापार दो हज़ार उन्नीस में भारत ने सर्वाधिक निर्यात किस देश को किया? तो ये किस देश को किया था? तो अमेरिका को किया था। आंसर आपका सी हो जाएगा। दो हज़ार उन्नीस बीस में भारत के सर्वाधिक आयात में क्रमशः चीन, अमेरिका, संयुक्त अरब अमीरात का स्थान रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फुटबॉल का गोल्डन शू पुरस्कार किस खिलाड़ी को प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है सीओ इमोबल। आंसर आपका बी हो जाएगा। फुटबॉल के शीर्ष स्कोर वाले खिलाड़ी को यह पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दुबई टेनिस चैंपियनशिप प्रतियोगिता दो हज़ार बीस का पुरुष वर्ग का विजेता कौन रहा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी नोवाक जोकोविच हो जाएगा। आंसर आपका सोलह का सी हो जाएगा। नोवाक जोकोविच ने ग्रीस का स्टेफानिस यानी स्टेफानिस सित्सिपास को फाइनल में पराजित किया है। उनका नाम है सित्सिपास। अगला क्वेश्चन है कि स्टॉकहोम वाटर प्राइज पुरस्कार दो हज़ार बीस किसे प्राप्त हुआ है? तो ये किसे प्राप्त हुआ है? तो आंसर याद रखिएगा डॉक्टर जॉन चेरी हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। The death of Jesus पुस्तक का लेखक कौन है? तो ये पुस्तक के लेखक याद रखिएगा जे एम कोएट्जी हो जाएगा। आंसर आपका अठारह का बी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्टूबर में राम बालक महतो की मृत्यु हुई, वे किस क्षेत्र से संबंधित है? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, विधिवेत्ता हो जाएगा। उन्नीस का आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। यह बालक महतो प्रसिद्ध कानूनविद और महु बहुमुखी यानी बहुमुखी प्रतिभा के धनी व्यक्ति थे। हृदय प्रत्यारोपण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये कब मनाया जाता है? तो तीन अगस्त को मनाया जाता है। आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कौन सा पदार्थ के संबंध में यानी कौन सा पदार्थ के संबंध में सही नहीं है? चलिए आंसर करिएगा सभी लोग। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, कोलाइड पदार्थ अपेक्षाकृत बड़े कणों से बने होते हैं। ये आपका ऑप्शन गलत है। देखिए कोलाइड कणों में प्रति यानी परिप्रेक्षित कणों का आकार दस के पावर माइनस फाइव से दस के पावर माइनस सेवन सेंटीमीटर तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घटना जो ध्वनि तरंगों में नहीं होती है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ध्रुवण आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का क्या कार्य है? तो भारी जल का कार्य पूछा गया है, तो इसका उत्तर करिए सभी लोग। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, न्यूट्रॉन की गति को कम करना, यानी ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सीमेंट का मुख्य संगठक है? तो कौन सीमेंट का मुख्य संगठक है? तो चूना पत्थर हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मिश्र धातु में किस पदार्थ का संयोग निष्कलंक इस्पात बनाने में नहीं होता है? तो राइट आंसर आपका मोली आ, मोली मोलिब्डेनम हो जाएगा। आंसर आपका पच्चीस का डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? इसमें से पूछा गया है कौन सुमेलित नहीं है, तो पायस ठोस द्रव्य और गैस तीनों में परिशिक्ष है, परिक्षिप्त है, ये आपका गलत है। देखिए पायस जो है द्रव में <clears throat> माफ कीजिएगा, पायस द्रव में द्रव परिप्रेक्षित होता है, यह कट यह ठोस और गैस में परिक्षिप्त नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है कि प्लाज्मा में जल का प्रतिशत होता है कितना प्रतिशत? तो ये आपका देखा जाए तो नब्बे प्रतिशत होता है, आंसर आपका डी हो जाएगा। रक्त प्लाज्मा रक्त का पीले रंग का तरल घटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कठोर जल उपयुक्त नहीं है, बताइए कठोर जल उपयुक्त नहीं है, तो आंसर आपका उपयुक्त में से किसी के लिए नहीं, तो आंसर आपका अट्ठाईस का क्या हो जाएगा, डी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। जल की स्थायी कठोरता कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के क्लोराइड तथा सल्फेट के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काष्ठ, अस्थि आदि के पुरातत्वीय नमूनों का काल निर्धारण निर्धारण के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये किसका प्रयोग किया जाता है, तो कार्बन फोर्टीन हो जाएगा, आंसर आपका उनतीस का सी हो जाएगा।
निम्न में से कौन सही सुमेलित है? तो ये कौन सही सुमेलित है? तो ओजोन रिक्तता, चर्म कैंसर, यानी तीस का उत्तर देखा जाए तो आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। देखिए ओजोन परत के अपक्षय से पराबैंगनी किरणें सीधे पृथ्वी पर पड़ती है, जिससे मानव एवं पशुओं में त्वच <clears throat> त्वचा कैंसर जैसी घातक बीमारियां फैलती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका डी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित नहीं है तो आंसर आपका इकतीस का ए हो जाएगा। लैक्टोज खट्टा दूध आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। लैक्टोज एक प्राकृतिक शर्करा है, आंसर आपका ए हो जाएगा। कूट के आधार पर सुमेलित करके बताइए। तो कूट के आधार पर पूछा गया है तो आंसर आपका बी हो जाएगा। प्रोजेस्ट्रोन देखा जाए तो आपका यहाँ पे ये तीसरा में चला जाएगा गर्भाशय, और टेस्टोरो टेस्टोस्टेरोन हो जाएगा ये आपका अंडाशय। थायरॉक्सिन देखा जाए तो आपका चला जाएगा थायराइड, और इंसुलिन आपका चला जाएगा अग्न्याशय। तो इस प्रकार से आंसर आपका बत्तीस का बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दोष युक्त वृक्क वाले व्यक्तियों के लिए अपोहन अपोहन का उपयोग किस उपयोग किया जाता है, इसमें निहित प्रक्रम है। तो इसका उत्तर देखा जाए तो आपका परासरण हो जाएगा, आंसर आपका तैंतीस का बी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा रोग पानी के प्रदूषण के कारण नहीं होता है? तो आपके सामने इसका उत्तर है हेपेटाइटिस बी हो जाएगा। हेपेटाइटिस बी वायरस जनित रोग है। Hepatitis virus D N A virus परिवार का सदस्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी किसी पादप की पत्तियों को दोनों सतहों पर वैसलीन का अनुप्रयोग किया जाता है तो निम्न में से कौन सी प्रक्रिया प्रभावित होगी? तो कौन सी प्रक्रिया है? तो आपका सभी हो जाएगा, प्रकाश संश्लेषण, श्वसन और वाष्पोत्सर्जन हो जाएगा। तो इस प्रकार से पैंतीस का आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, इनमें से भारत का प्रमुख जलयान निर्माण केंद्र कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी कोचिन। कोचिन आपका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सुमेलित नहीं है? तो बताइए कौन सुमेलित नहीं है? तो आंसर आपका त्रिशूल लघु दूरी सतह से सतह प्रक्षेपास्त्र हो जाएगा, ये आपका गलत है। त्रिशूल सतह से हवा में मार करने वाला कम दूरी का प्रक्षेपास्त्र है जिसकी मारक क्षमता नौ किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पोखरण नाभिकीय परीक्षण उन्नीस सौ चौहत्तर का आधिकारिक कोड क्या था? तो इसका आधिकारिक कोड देखा जाए तो अड़तीस का आपका स्माइलिंग युद्ध स्माइलिंग बुद्ध हो जाएगा, आंसर आपका अड़तीस का ए हो जाएगा। ये अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को भारत ने शांति क्षेत्र के लिए परमाणु का परीक्षण राजस्थान के पोखरण में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा शहर कढ़ाई यानी कढ़ाई की कला चिकनकारी के लिए प्रसिद्ध है?
तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी लखनऊ। लखनऊ आपका उत्तर हो जाएगा। चिकनकारी की प्रसिद्ध शैली है कढ़ाई और काशीदारी। म्यूरल पेंटिंग का भारत में विकास कब हुआ? तो इसका भारत में विकास देखा जाए तो दूसरी शताब्दी ईस्वी से दसवीं शताब्दी हो जाएगा। चालीस का उत्तर आपका ए हो जाएगा। यह भारत का सबसे पुरानी चित्रकला में से एक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर देखा जाए तो आपका इकतालीस, इंडियन फिला फिलोसफी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका डॉक्टर एस राधाकृष्णन हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। सभी लोग नोट कर लीजिएगा। चलिए आगे देख लेते हैं आगे का क्वेश्चन क्या कहता है। बयालीस, मेहर मुनीर नामक नाटक किसके द्वारा लिखा गया था? यह किसके द्वारा लिखा गया था? तो देखिए ये लिखा गया था सरोजिनी नायडू के द्वारा। आंसर आपका ए हो जाएगा। मेहर मुनीर नामक नाटक और नायडू की कविता से प्रभावित होकर हैदराबाद के निजाम ने सरोजिनी नायडू को छात्रवृत्ति देकर यू के पढ़ने भेजा था। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक त्योहार नुआखाई किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है उड़ीसा राज्य में, यानी तैंतालीस का उत्तर देखा जाए तो ये हो जाएगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? तो कौन सुमेलित नहीं है? तो आपका सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश हो जाएगा। आंसर आपका चौवालीस का डी हो जाएगा। अगर बात करें हम चंद्रप्रभा अभ्यारण्य तो ये आपका उत्तर प्रदेश में है। और याद रखिएगा एक ठो सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य ये आपका हरियाणा में स्थित है। बांदीपुर कर्नाटक, मानस असम, पेरियार केरल, ये सब तो सभी को पता ही होगा। कुछ नहीं में से कुछ का सर्जन किस नियम के विरुद्ध है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, द्रव्यमान ऊर्जा का संरक्षण, यानी इस पॉइंट का उत्तर देखा जाए तो आपका यहाँ पे उत्तर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अत्यधिक निम्न घनत्व सामान्य हवा के घनत्व के लगभग एक लाखवें भाग के बराबर वाली किसी गैस के शीतलतन से बोस आइंस्टीन कंडेंसेट से संघनित बनता है, इसे क्या माना जाता है? तो इसे देखा जाए तो द्रव्य की वी अवस्था माना जाता है। आंसर आपका डी हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। निम्नलिखित में से वह कौन सा राज्य है जिसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं तीन देशों से मिलती हैं? तो ये कौन सा है? तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। सैंतालीस का आपका उत्तर ए हो जाएगा। बांग्लादेश से असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा एवं पश्चिम बंगाल। और बात करेंगे हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो अगला क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। कहता है कि राइट्स कहाँ की समाचार एजेंसी है? राइटर्स, तो ये देखा जाए तो आपका यू के का है। ऑप्शन आपका उनचास का ए हो जाएगा। राइटर्स ग्रुप लिमिटेड एवं विश्वव्यापी विश्वव्यापी समाचार एजेंसी है जिसका मुख्यालय आपका लंदन में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल नहीं है? तो आपका उत्तर हो जाएगा राष्ट्रपति भवन। आंसर आपका यहाँ पे पचास का डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह भारतीय महिला जो एवरेस्ट की चोटी पर चार बार चढ़ने में सफल रही है, तो वो कौन है? तो उसका नाम है अंशु जम जमसेम्पा। तो आंसर आपका इक्यावन का बी हो जाएगा। अरुणाचल प्रदेश की अंशु जमसेम्पा ने चार बार एवरेस्ट पर चढ़ाई किया था, तो याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश का है। निम्नलिखित में से किस तत्व में कमरे के तापमान पर अद्वितीय चुंबकीय गुण पाया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा रूथेनियम, यानी बावन का उत्तर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। देखिए, लौह चुंबकत्व वह बुनियादी प्रक्रिया है जिसके द्वारा कुछ सामग्री स्थायी चुंबक का निर्माण करते हैं तथा प्रबल रूप से चुंबक की ओर आकर्षित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पोताला महल कहाँ का है? तो यह आपका देखा जाए तो लहासा का है। आंसर आपका तिरपन का बी हो जाएगा। पोताला महल को दलाई लामा के समर पैलेस के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियां किसमें सन्निहित हैं? चलिए बताइएगा। चौवन का उत्तर आपका सी हो जाएगा, संसद, यानी क्या हो जाएगा? सी आपका उत्तर हो जाएगा। प्रधानमंत्री कार्यालय की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना देखा जाए तो आपका उत्तर उन्नीस सौ सतहत्तर हो जाएगा। पचपन का आंसर आपका सी हो जाएगा। भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के क्रमशः न्याय, स्वतंत्रता, समान एवं भ्रातृत्व का उल्लेख किया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन पाँच दो एक। क्या हो जाएगा? तीन पाँच दो एक। भारत भारतीय संविधान की प्रस्ताव तीन प्रकार का न्याय, पांच प्रकार की स्वतंत्रता, दो प्रकार की समानता एवं एक बार भ्रातृत्व का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? तो यहाँ पे शिशु वाला पूछा गया है तो आप हरियाणा मारिएगा, आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाले राज्यों के हरियाणा में आठ सौ चौंतीस के बाद पंजाब आठ सौ छियालीस, जम्मू कश्मीर आठ सौ बासठ, राजस्थान आठ सौ अट्ठासी तथा गुजरात आठ सौ नब्बे का स्थान पाया है। विदेश में the free India centre का गठन किस स्वतंत्रता सेनानी द्वारा की गई थी? तो ये किया गया था सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। आंसर आपका बी सॉरी आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन राष्ट्रपति को चुनने के लिए उत्तरदायी नहीं है लेकिन राष्ट्रपति को हटाने में वह शामिल होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा मनोनीत सदस्य हो जाएगा। साठ का आंसर आपका डी हो, सी हो जाएगा। देखिए, मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचन में शामिल नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसे भंग नहीं किया जा सकता लेकिन समाप्त किया जा सकता है? तो वो किसे? तो विधान परिषद को। आंसर आपका बी हो जाएगा। अब समझिएगा कि अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के आधार पर राज्य विधान परिषद के गठन एवं समापन का प्रावधान किया गया है। यह आपका मैथ्स का है, तो आगे बढ़ते हैं।
भारतीय संविधान में भारत की आधिकारिक भाषा से जुड़े प्रावधानों में संसद संशोधन कर सकती है किससे? तो ये संशोधन कर सकती है साधारण बहुमत से। आंसर आपका तिरसठ का ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। संसद के अनेक उपबंध को संसद के दोनों सदनों द्वारा साधारण बहुमत से संशोधित किया जा सकता है। चलिए आगे देख लेते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व निम्नांकित में से कौन है? तो देखा जाए तो इसका उत्तर हो जाएगा नागा अर्जुन सागर श्री सैलम टाइगर रिजर्व हो जाएगा। चौंसठ का उत्तर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन संविधित संस्था है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी क्षेत्रीय परिषद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? क्षेत्रीय परिषद। क्षेत्रीय परिषद का संविधान में कोई उल्लेख नहीं किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि तदर्थ न्यायाधीश को कौन नियुक्त करता है? तो तदर्थ न्यायाधीश को कौन नियुक्त करता है? तो राष्ट्रपति करता है। आंसर आपका यहाँ पे छियासठ का बी हो जाएगा। देखिए अनुच्छेद एक सौ सत्ताईस के आधार पर राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश को नियुक्त करता है, तो एक सौ सत्ताईस याद रखिएगा सभी लोग। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति को कितने प्रकार की वीटो शक्ति प्राप्त हुई है? तो राष्ट्रपति को पूछा गया है तो तीन प्रकार का वीटो है आपका, याद रखिएगा सभी लोग। आपका पॉकेट वीटो, आत्यंतिक वीटो और निलंबनकारी वीटो। अगला है कि प्रोटेम स्पीकर को नियुक्त करता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। अगला क्वेश्चन, भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग N H forty seven A किस द्वीप पर स्थित है? तो यह आपका स्थित है वेलिंगटन द्वीप हो जाएगा। उनसठ का उत्तर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। वेलिंगटन द्वीप वेमनाथ झील यानी केरल में स्थित है। वेलिंगटन द्वीप पर राष्ट्रीय नौकायन प्रतियोगिता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के आधार पर संसद सदस्य को विशेषाधिकार प्राप्त होता है? तो सही उत्तर आपका एक सौ पाँच हो जाएगा। आंसर आपका सेवेंटी का सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो कौन सुमेलित नहीं है बताइएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ओ बी सी को उच्च शिक्षा संस्थान में आरक्षण इक्यानवेवां संशोधन, यह आपका गलत है। ओ बी सी को उच्च शिक्षा संस्थान में आरक्षण तिरानवेवां संविधान संशोधन द्वारा दो हज़ार छह में दिया गया था। अगला क्वेश्चन है कि चुनाव के दौरान चुनाव के दौरान आधार संहिता को लागू कराने के लिए उत्तरदायी है। तो करेक्ट आंसर आपका चुनाव आयोग हो जाएगा। आंसर आपका बहत्तर का सी हो जाएगा। देखिए चुनाव आयोग एक स्वायत्तशाही अर्धन्यायिक आयोग है।
हाइड्रोपोनिक्स का अभिप्राय है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, जल में पौधों को उगाना, यानी आंसर आपका देखा जाए तो सी उत्तर हो जाएगा। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स के आकलन हेतु किसे शामिल नहीं किया जाता है? तो ये शामिल नहीं किया जाता है, घरेलू कार्य हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा चौहत्तर का। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा ग्लोबल जेंडर गैप सूचकांक जारी किया जाता है, तो इसको आप याद रखिएगा। आई सी डी एस योजना के अंतर्गत कौन सी सेवा नहीं प्रदान होती है? तो कौन सी सेवा, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, निःशुल्क पुस्तकें एवं एवं विद्यालय का पोशाक हो जाएगा। तो आपका पचहत्तर का आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। इस योजना को महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा उन्नीस सौ पचहत्तर से प्रारंभ किया गया है। वाकाटक वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका उत्तर हो जाएगा विंध्या शक्ति हो जाएगा। आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रीनगर का संस्थापक कौन था? तो श्रीनगर का संस्थापक देखा जाए तो मौर्य शासक अशोक था। आंसर आपका बी हो जाएगा। कल्हड़ कश्मीर के इतिहास के लेखक हैं। कश्मीर में क्रमशः कंकोट वंश, उपलव वंश एवं लोहार वंश का शासन रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंच सिद्धांतिका और सांख सांख सांख्य सिद्धांत के लेखक कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा वरा वराह मिहिर हो जाएगा। आंसर आपका अठहत्तर का डी हो जाएगा। वराह मिहिर चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्न में शामिल था। निम्न में से कौन आयुर्वेदाचार्य एवं आयुर्वेदाचार्य एक वैश्य का पुत्र था? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी जीवक। जीवक आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अंग्रेजों से लड़ती हुई रानी लक्ष्मीबाई अठारह सौ अंठावन में शहीद हुई थी। तो इसका उत्तर हो जाएगा अठारह जून। राइट आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ग्वालियर के निकट कोटा के सराय में शहीद हुई थी। रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम मणिकर्णिका थी, जिसका जन्म उन्नीस नवंबर अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में काशी में हुआ था, यानी ये बनारस की हैं। पहला हिंदी अखबार कौन सा था बताइए? तो सभी को पता ही होगा। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन उदंत मार्कंडे हो जाएगा, मार्तंडे हो जाएगा। इक्यासी का आंसर आपका बी हो जाएगा। तीस मई अठारह सौ छब्बीस में, याद रखिएगा अठारह सौ छब्बीस में प्रथम हिंदी अखबार उदंत मार्तंड के नाम से निकाला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सती प्रथा निषेध अधिनियम का किसने विरोध किया? तो ये किसने विरोध किया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा राधाकांत देव हो जाएगा। ये उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। एनी बेसेंट के द्वारा स्थापित होम रूल लीग के सचिव कौन थे? तो होम रूल लीग के सचिव पूछा गया है तो अरुणडेल हो जाएगा। आंसर आपका तिरासी का सी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौरासी, तमिलनाडु में ना, नागपट्टनम से वेदांतरम मार्च का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किसने किया था? तो सी राजगोपालाचारी हो जाएगा। आंसर आपका चौरासी का सी हो जाएगा। बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को गांधी जी के नेतृत्व में अठहत्तर चुने हुए सहयोगी के साथ साबरमती से दांडी मार्च निकाला गया था। तो दांडी मार्च के बारे में भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पचासी, निम्न में से कौन से स्वतंत्रता सेनानी ने जेल की दीवारों पर काव्य कमला लिखा था? तो इसका उत्तर हो जाएगा बी डी सावरकर। ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। बी डी सावरकर को काला पानी की सजा हुई थी। बी डी सावरकर ने उन्नीस सौ चार में अभिनव भारत नामक एक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना भी की थी। जॉर्ज लेमेंत्रे का संबंध किस क्षेत्र से है? तो इसका उत्तर हो जाएगा महाविस्फोटक सिद्धांत हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। ब्लू मून क्या है? ब्लू मून क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा महीने का दूसरा पूर्ण चंद्र हो जाएगा, चांद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी के क्रस्ट में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑक्सीजन। पृथ्वी के आवरण में गैसों के साथ मिश्रित पिघले हुए पदार्थ को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा क्या क्या कहा जाता है? तो मैग्मा कहा जाता है। आंसर आपका नवासी का डी हो जाएगा। मैग्ना मैग्मा वास्तव में चट्टानों का पिघला हुआ स्वरूप है। ठीक है, मैग्मा की उत्पत्ति उच्च ताप के दबाव के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप के दक्षिणी छोर का नाम क्या है जहां प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर मिलता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा केप हॉर्न हो जाएगा। आंसर आपका नब्बे का सी हो जाएगा। रेगिस्तान मरुस्थल कहाँ पर है? तो रेगिस्तान मरुस्थल देखा जाए तो अफगानिस्तान हो जाएगा। आंसर आपका इक्यानवे का डी हो जाएगा। यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो लंबी नदी देखा जाए तो वोल्गा हो जाएगा। आंसर आपका सी हो जाएगा। यह नदी वोल्गा की पहाड़ी से निकलती है एवं कैस्पियन सागर में गिरती है। सिंधु नदी किस देश से प्रभावित नहीं होती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अफगानिस्तान हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। डायटम पृष्ठ से ऊपर समान ऊंचाई वाले बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो क्या कहलाती है? तो सर्वोच्च रेखा हो जाएगा। चौरानवे का उत्तर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। टैगोर पहाड़ी कहाँ है? तो टैगोर पहाड़ी देखा जाए तो ये आपका झारखंड में है। आंसर आपका सी हो जाएगा। मैथ्स को स्किप करते हैं, जी एस पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप पुरुष में कभी भी विजेता नहीं रहा है? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा अट्ठानवे का ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया।
वर्चुअल मेमोरी का आकार निर्भर करता है, इसका उत्तर हो जाएगा डिस्क स्पेस पर। अगला क्वेश्चन है कि ग्रीन पीस इंडिया रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो सबसे प्रदूषित पूछा गया है तो झरिया हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। ग्रीन पीस इंडिया रिपोर्ट के आधार पर भारत का सबसे प्रदूषित शहर झारखंड के कोयले के मुख्य स्रोत आपका झरिया है। तो फ्रेंड्स आप सभी लोग का हंड्रेड क्वेश्चन समाप्त हो गया है। वीडियो को लाइक शेयर करिएगा और अपना स्कोर बताइएगा कि आपने सौ क्वेश्चन में से कितना स्कोर किया है। और पीडीएफ डाउनलोड करना न भूलिएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो चलिए एक नए वीडियो में मिलते हैं।